Hey guys, welcome to Source Point. आज हम लोग डिस्कस करेंगे vision ias की करंट अफेयर्स जो कि मई मंथ की चल रही है। तो काफ़ी टॉपिक हमारी कंप्लीट हो गई है। आज ये आपकी Geography की टॉपिक है। Geography इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि इसमें अलग से नहीं दिया रहता, इन्वायरमेंट में ही आपकी जो Geography की टॉपिक होती है करंट अफेयर्स में उसको इंक्लूड कर दिया जाता है। बट आपकी जो कन्फ्यूज़न होती है उसको दूर करने के लिए मैं हर एक मंथ की मैगजीन में Geography के लिए अलग टॉपिक बना देती हूँ। तो इस बार हम लोग देखेंगे Tropical Cyclone, तो जो भी यहाँ पे एक्स्ट्रा एडिशन भी मैं आपको प्रोवाइड करूँगी। और साथ ही साथ स्टार्ट करेंगे हम लोग 2020 में साइक्लोन से रिलेटेड एक क्वेश्चन आए थे, तो वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने का कोशिश कीजिएगा, फिर एंड में उसकी आंसर आपको मिल जाएगी। तो सारे लेसन देखने के लिए आपको एक ही काम करना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करनी है और प्लेलिस्ट में आकर आप लोग हर एक मंथ की यहाँ पे vision ias की मैगजीन देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं, पहले ये क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करते हैं। आंसर मैं लास्ट में दूंगी, तब तक जब जितना भी अभी हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं तो उसके बीच में आपको आंसर यहाँ पे पता चल जाएगा। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, आपको करेक्ट बतानी है। फर्स्ट है कि जेट स्ट्रीम्स नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ही आपको सिर्फ देखने को मिलेगा। सेकंड है कि only some cyclones develop an eye, कुछ ही साइक्लोन में आई होता है। थर्ड है कि जो टेम्परेचर है आई के इनसाइड में, यानी कि साइक्लोन में जो सेंटर में आई फॉर्म होता है उसमें टेम्परेचर बताया जा रहा है कि 10 डिग्री सेल्सियस तक ही रहता है, जो कि सराउंडिंग से कम होती है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है। First only, second and third, second only, first and third. तो कायदे से आप लोग को ये इन्फॉर्म कर दिया गया है कि तीनों स्टेटमेंट तो करेक्ट नहीं है, तो इनकरेक्ट को फाइंड आउट करने का कोशिश, कोशिश कीजिए। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। न्यूज़ में क्यों है ये टॉपिक? न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि रिसेंटली आप लोग ने भी ये फील किया है कि जो हमारे इंडियन कोस्टल एरिया है यहाँ पे दो साइक्लोन बैक टू बैक जो है कुछ ही हफ्तों में ये आपका हिट किया है, और इससे हमारे जो है प्राइवेट, अ, प्रॉपर्टी हो या फिर पब्लिक प्रॉपर्टी हो या फिर लोगों की जान माल की क्षति हो, बहुत ज़्यादा देखने को मिला है। जो फर्स्ट साइक्लोन था वो तौकते था, जो कि अरेबियन सी में देखने को मिला, और इसका नाम किसने रखा था? तो म्यांमार, जिसका नाम है एक वोकल लिजार्ड, यानी कि छिपकली इसका नाम है तौकते, तो ये म्यांमार के द्वारा नाम रखा गया। उसी के बाद आप देखो कि सेकंड साइक्लोन आया जो कि यास था, और ये बे ऑफ बंगाल में आया और यास नाम रखा गया था ओमन के द्वारा, और इसका नाम है जैस्मीन लाइक ट्री, यानी कि जैस्मीन जैसा जो गुड फ्रेगनेंस होता है उसे हम लोग यास कहते हैं। उसके साथ ही अगर बात करूं तो साइक्लोन का जो नाम है वो टोटल 13 कंट्रीज़ के द्वारा दी जाती है। ये चीज़ आप लोग देखते हो कि यास हो गया, तौकते हो गया, कोई भी साइक्लोन आता है तो पहले ही हमें पता चल जाता है कि कौन सी साइक्लोन आने वाली है। तो ये नाम कहाँ से निकल कर आता है? तो ऐसे 13 देश हैं जो कि नाम देते हैं, और वो भी आप देखो कि वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल, अ, ऑर्गेनाइजेशन में जो कंट्रीज़ हैं एक पैनल बनाया गया है जिसके थ्रू जो है ये 13 देश है अपने तरीके से एक लिस्ट ऑफ नेम यहाँ पे देते हैं। तो इसमें से आप लोग देखो कि बांग्लादेश है, India, Iran, Maldives, Myanmar, Oman, Pakistan, Qatar, Saudi Arabia, Sri Lanka, Thailand, UAE और येमेन। ये सारे कंट्रीज़ आप नोटिस कर रहे होंगे कि जो इंडियन ओशन के चारों ओर है, जो इंडियन ओशन से इनकी बाउंड्री टच होती है, तो वो सारे कंट्रीज है जो कि यहाँ पे नाम देते हैं। तो ऑब्वियस है जो इंडियन ओशन के चारों ओर जितनी भी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, या तो बे ऑफ बंगाल में या तो यहाँ पे अरेबियन सी में, वो सारे नाम जो है यहाँ पे अगल बगल वाले कंट्री के द्वारा ही दी जाती है। ये जो साइक्लोन की नेमिंग होती है ना अरेबियन सी में और बे ऑफ बंगाल में, ये 2004 से स्टार्ट किया गया था, जिसमें कि वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है, ये एक पैनल है Tropical Cyclone 2000 का, जिसके द्वारा यहाँ पे रखा गया है कि कौन-कौन से साइक्लोन आने वाले हैं, तो उसके बेसिस में ये सारे कंट्रीज़ नाम देते हैं। रिमूव किया जाता है कन्फ्यूजन। अगर आप लोग देखो कि बहुत आराम से जो है ये नाम क्यों दिया जाता है, इसके बारे में मैं बता रही हूँ कि किसी भी नाम, किसी भी साइक्लोन को नाम क्यों दिया जाता है। अभी जैसे आपके माइंड में जैसे तौकते मैं बोली तो तौकते जो आया था तो उसके, उससे जितना भी क्षति हुआ है, अगर आप लोग भी उससे अगर ग्रसित थे तो आप लोग को एकदम से ध्यान में आ जाएगा कि हाँ वो एक सुपर साइक्लोन था, वो इस बे ऑफ बंगाल वाले रीजन में आया था। इट मीन्स इससे क्या होता है कि कोई भी तरीके का कन्फ्यूजन किसी भी साइक्लोन को आइडेंटिफाई करने के लिए ये चीज़ें रिमूव हो जाती है अगर एक साइक्लोन को नाम दे दिया जाता है। उसी तरीके से अम्फन साइक्लोन याद होगा 2020 में, जो कि उड़ीसा वाले कोस्ट में बे ऑफ बंगाल में बहुत ही ज़्यादा आतंक फैलाया था। तो देखिए आज भी मैं बोलती हूँ अम्फन साइक्लोन तो आप लोग को तुरंत याद आता है कि अच्छा ये बे ऑफ बंगाल में था, ये उड़ीसा कोस्ट में आया था, ये भी एक जो है सुपर साइक्लोन के ही कैटेगरी में था। तो इससे क्या हो रहा है, आपको किसी भी तरीके का कन्फ्यूजन नहीं है, सारी कन्फ्यूजन यहाँ पे जो है साइक्लोन को पहचानने में आपका दूर हो गया। साथ ही आराम ईजी है कि आप इसको याद कर सको। बैक टू बैक जितना भी साइक्लोन आता है और उसका नाम ऐसे रहते हैं ना, तो बार बार आप न्यूज़पेपर में पढ़ते हो, मेरे द्वारा भी डिस्कस किया जाता है, जिसे आप समझ जाते हो, याद भी हो जाता है कि हाँ ये सारे नाम हैं। साथ ही साथ एक अवेयरनेस भी लोगों में निकल कर आता है। जब आप बोलोगे कि साइक्लोन आ रहा था, लास्ट ईयर साइक्लोन आया था, आज ये साइक्लोन आ रहा है, तो एक कन्फ्यूजन सा क्रिएट होता है कि साइक्लोन क्या है, कैसा है, कौन सा है। लेकिन जैसे ही आप बोलोगे कि यास साइक्लोन आया है, अम्फन साइक्लोन आया है और बहुत सारे साइक्लोन हैं जो आए हैं, अगर आप नाम जैसे ही बोलोगे तो लोगों में एक अवेयरनेस भी क्रिएट होता है। अच्छा ठीक है, इस तरीके का साइक्लोन आ रहा है, बे ऑफ बंगाल में आ रहा है तो यहाँ क्षति होगा, अगर अरेबियन सी में आ रहा है तो ये सारे स्टेट जो है इससे इफेक्टेड होंगे। तो ये सारी चीज़ें आपको पता चलते रहता है। ठीक है, यहाँ पे आप देखो कि वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन और जो स्कैप पैनल है ट्रॉपिकल कंट्रीज़ में, तो इसके बारे में बताया जा रहा है। देखिए ये एक आपको देखने को मिलेगा कि ये हमारा वर्ल्ड मैप है। वर्ल्ड मैप में आप देखो कि जो मैं साइक्लोन बोल रही हूँ ना, तो साइक्लोन आपको इस रीजन में देखने को मिलेगा, इंडियन ओशन वाले रीजन में हम लोग साइक्लोन बोलते हैं। इसी के तरीके से यहाँ पे भी साइक्लोन बोल लिया जाता है। देखिए ये, ये आपका पैसिफिक ओशन है, ये पैसिफिक ओशन है, ये अटलांटिक ओशन है। तो पैसिफिक ओशन में आप देखो यहाँ पे टाइफून्स बोलते हैं, सॉरी यहाँ पे हरिकेन्स बोलते हैं, अटलांटिक वाले में भी हरिकेन्स देखने को मिलेगा। लेकिन उसी के बाद आप देखो कि यहाँ पे जापान वाले रीजन के पास अगर ये साइक्लोन आता है तो इसे टाइफून कहते हैं, और लोकल नेम भी होता है, अगर ऑस्ट्रेलिया के पास आपको देखने को मिलेगा तो इसे विली विली कहते हैं। तो ये सारे नाम जो है ना वो उनके लोकल एरिया को दर्शाता है, और साथ ही साथ जो है ये एक अलग से आपको देखने को मिलेगा कि अच्छा हरिकेन्स बोले हैं तो ये पैसिफिक ओशन में आया होगा और नॉर्थ अमेरिका के अगल बगल आया होगा। जैसे ही साइक्लोन बोल दिया जाता है तो समझ में आ जाता है कि अच्छा ये इंडियन ओशन वाले रीजन में आया होगा। टाइफून्स बोलते हैं तो समझ में आ जाता है कि अच्छा ये जापान वाले जगह पर आया होगा। तो इस तरीके से जो है ये आपका पूरा डिवाइड किया गया है कि इसमें भी आपको कन्फ्यूज़न नहीं हो फर्दर।
इसके अलावा हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि इंडिया में कौन कौन सा साइक्लोन प्रोन स्टेट है। तो ये जितनी पिंक से यहाँ पे आपके शेडेड है, ये सारे एरिया ऐसे हैं जहाँ पे साइक्लोन से सबसे ज़्यादा तबाही देखने को मिलता है। सबसे पहले आप देखो कि यहाँ पे उड़ीसा है, वेस्ट बंगाल की जो सुंदरबन वाली एरिया है उसमें बहुत ज़्यादा तबाही देखने को मिलता है। ये बे ऑफ बंगाल है, ये अरेबियन सी है। जब भी साइक्लोन आते हैं तो ये दोनों ही जगह आते हैं, लेकिन पहले ऐसा था Geography में कि बे ऑफ बंगाल में ज़्यादा साइक्लोन आते हैं as comparison to Arabian Sea. But ये क्लाइमेट चेंज के कारण ये वाली जो फिलॉसफी है थोड़ी बहुत चेंज होते हुए दिखेगी आपको, क्योंकि इंडिया में आप हमेशा देखोगे कि अगर एक साइक्लोन बे ऑफ बंगाल में आ रहा है तो दूसरा साइक्लोन आपको अरेबियन सी में देखने को मिलेगा। तो मुझे ऐसा लगता है कि आज के डेट में साइक्लोन के बीच में भी कॉम्पिटिशन हो चुका है, जैसे शहरों के बीच में, स्टेट के बीच में और हम जैसे कैंडिडेट के बीच में यहाँ पे कॉम्पिटिशन है। तो ये लोग भी अलग से ही अपना कॉम्पिटिशन कॉम्पिटिशन खेल रहे हैं। तो यहाँ पे क्या है कि आज के डेट में आपको इक्वल देखने को मिलेगा, बट पहले ऐसा था। ऐसा इसलिए कहा जाता था ना क्योंकि आप देखो कि मोस्ट ऑफ द जो रिवर है हमारे इस तरीके से जो जितने भी यहाँ पे हमारे पेनिनसुला इंडिया में जितने भी रिवर है वो आपको अधिकतर देखने को मिलेगा कि बे ऑफ बंगाल में जाकर डंप होती है। इवन हमारी गंगा रिवर भी जो है बे ऑफ बंगाल में जाकर डंप होती है। तो इट मीन्स कि कहा जाता है कि यहाँ पे बे ऑफ बंगाल में जो यहाँ पे वाटर है और ये जो हमारी फ्रेश रिवर्स जो आती है फ्रेश वाटर लेकर, इससे इन्फ्लक्स होता है वाटर्स का और टेम्परेचर जो है मेंटेन होता है। साथ ही यहाँ पे बे ऑफ बंगाल में इस तरीके का टेम्परेचर होता है जो कि एक फेवरेबल कंडीशन और फेवरेबल टेम्परेचर यहाँ पे आपका क्रिएट करता है जिससे कि साइक्लोन फॉर्म हो सके। और बहुत कम रिवर आपको देखने को मिलेगा कि जो अरेबियन सी में जाकर गिरती है। तो यहाँ पे इन्फ्लक्स ऑफ वाटर भी नहीं होता है, यानी कि जो अरेबियन सी में ऑलरेडी पानी है और जो यहाँ से रिवर से पानी जा रहा है उसका मिश्रण भी नहीं हो पाता है और टेम्परेचर आपको अधिकतर अरेबियन सी के पानी में कांस्टेंट देखने को मिलता था। तो इसलिए अरेबियन सी में उतना ज़्यादा साइक्लोन नहीं आता था। But now this concept has changed due to climate change और ये देखने को मिलता है कि बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी में, क्योंकि तौकते जो आया वो आपका बे ऑफ बंगाल में आया और यास जो आया वो विद इन अ वीक आपका अरेबियन सी में आया, ठीक है। तो ये चीज़ें हम लोग देख रहे हैं कि अगर अरेबियन सी में हमारा कोई भी साइक्लोन आता है तो इससे कौन-कौन से राज्य यहाँ पे प्रभावित होते हैं। सबसे पहले गुजरात और उसी के बगल में है आपका महाराष्ट्र। तो ये दोनों राज्य बहुत ज़्यादा प्रभावित होते हैं। यास से भी आपको देखने को मिला कि दोनों ही स्टेट में बहुत ज़्यादा क्षति हुई इस पोर्शन में। बे ऑफ बंगाल से देखें तो यहाँ पे सुंदरबन वाला एरिया वेस्ट बंगाल में, एंड देन यहाँ पे उड़ीसा, देन यहाँ पे आंध्र प्रदेश और फिर उसके बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि तमिलनाडु। एंड येस एक और है केरल जो कि आपको अरेबियन सी से भी देखने को मिलेगा, बट ये बहुत ही रेयर है। सबसे ज़्यादा अरेबियन सी में जो साइक्लोन उभरते हैं तो ये आपका गुजरात और मध्य यहाँ पे आपका महाराष्ट्र में ही अफेक्ट करते हैं। उसके बाद केरल में भी आप देख सकते हो, लेकिन यहाँ पे आपका तीन राज्य हो गया। और वहीं अगर हम लोग बे ऑफ बंगाल से देखें तो यहाँ पे वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश एंड तमिलनाडु, ये चार राज्य हो गए। तो ज़्यादा से ज़्यादा राज्य जो क्षति होते हैं वो बे ऑफ बंगाल में देखने को मिलेगा और मोर देन यहाँ पे अरेबियन सी में, अरेबियन सी में थ्री स्टेट है। फाइन, नेक्स्ट देखते हैं।
देखिए यहाँ पे बताया गया, अच्छा ये तो आपकी पुरानी हो गई, यहाँ पे एट कंट्रीज़ बता, एट स्टेट, हाँ ये आप देख सकते हो। एक हल्का सा यहाँ पे मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये हमारा भारत है और ये है इंडियन ओशन। तो इंडियन ओशन के चारों ओर जितने भी देश है ना, तेरह देश है जो कि नाम देते हैं। इसमें से आप देखो येमेन है, ये ओमन है, सॉरी ये आपका थोड़ा सा ब्लर देखने को मिल रहा है, मैं आपको बस आइडिया दे रही हूँ। ये आपका पाकिस्तान है, ये यहाँ पे यूएई भी है और साथ ही साथ इंडिया हो गया, ये मालदीव्स है और यहाँ पे आपको जो है श्रीलंका देखने को मिलेगा, ये बांग्लादेश है, म्यांमार है, देन यहाँ पे थाईलैंड है और है आपका one two three four five six seven eight nine ten, ten countries हुए। और भी कंट्रीज़ है जो कि यहाँ पे नाम देते हैं, तो अभी हम लोग देख लेंगे उसको, आप लोग जो है एकदम से याद कर लीजिए क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस मैप को देखिए, यहाँ पे आपको बेटर समझ में आएगा। This is Pacific Ocean, this is Pacific Ocean and this is Indian Ocean and last one is Atlantic Ocean. ठीक है, यहाँ पे आपका जो है देखने को मिलता है, ये आपका जो हरिकेन्स आता है इस रीजन में आता है जो कि आपको मई से नवंबर के बीच में देखने को मिलेगा। एंड इस रीजन में जो आता है यहाँ पे अटलांटिक ओशन में, ये आपका जून से नवंबर के बीच में देखने को मिलेगा। हमारे इंडियन ओशन में जो यहाँ पे Tropical Cyclone आता है ये अक्टूबर टू मई वाले रीजन में आता है और साथ ही साथ यहाँ पे अप्रैल टू दिसंबर, तो ये दो टाइप का आपको देखने को मिलेगा जो कि यहाँ आता है। इस अगर सदर्न हम लोग इंडियन ओशन की बात करें तो यहाँ पे अक्टूबर टू मई है, लेकिन नदर्न इंडियन ओशन की बात करें जो कि बे ऑफ बंगाल यहाँ पे अरेबियन सी है तो ये अप्रैल टू दिसंबर है। साथ ही साथ अगर हम लोग टाइफून की बात करें तो इसका टाइम है यहाँ पे अप्रैल टू जनवरी। तो ये थोड़ा बहुत आपको याद रखना है। अगर सदर्न यहाँ पे आप पैसिफिक ओशन में देखो तो ये आपका आता है अक्टूबर टू मई। तो थोड़ा बहुत आपको टाइमलाइन भी याद रखना होगा, पता नहीं UPSC किस तरीके से क्वेश्चन पूछ दे, तो रेडी रहिए उसके लिए। साथ ही साथ आप देखो कि साइक्लोन को कैटेगराइज भी किया जाता है और कैटेगराइज किया जाता है उसके विंड स्पीड से कि कितना विंड स्पीड है, तो उसके हिसाब से हम लोग कहते हैं कि अच्छा कौन साइक्लोन जो है आ, सुपर साइक्लोन है या फिर सेवियर साइक्लोन है, ये वेरी सेवियर साइक्लोन है, इस तरीके से हम लोग डिवाइड करते हैं। तो सबसे पहले जो है यहाँ पे अगर साइक्लोन की स्पीड 50 किलोमीटर पर आवर से है तो यहाँ पे इसको डिप्रेशन कहते हैं। यही चीज़ें अगर बढ़ के 62 किलोमीटर पर आवर तक हो गई तो इसे डीप डिप्रेशन कहते हैं। अगर ये 88 किलोमीटर पर आवर तक हो गई तो इसे हम लोग साइक्लोनिक स्टॉर्म कहते हैं। एंड then यहाँ पे अगर 117 किलोमीटर पर आवर हो गई तो इसे सेवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म कहते हैं। और अगर 165 किलोमीटर पर आवर हो गई तो इसे हम लोग वेरी सेवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म कहते हैं। और अगर 220 किलोमीटर पर आवर हो गई तो यहाँ पे एक्सट्रीमली सेवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म है। और यही 221 किलोमीटर पर आवर से अगर बहुत ज़्यादा आगे बढ़ गया तो इसे हम लोग सुपर साइक्लोनिक स्टॉर्म कहते हैं। So these are the category of cyclone. उनके विंड के स्पीड के अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पे बता पाते हैं कि किस टाइप की साइक्लोन है। ठीक है, अब देखिए साइक्लोन मेनली आप देखोगे तो दो तरीके के ही होते हैं। एक तो होता है आपका Tropical Cyclone, दूसरा होता है टेम्परेट साइक्लोन। ये देखिए जैसे हमारा ये ग्लोब है तो ये हमारा ज़ीरो डिग्री हो गया, इसे हम लोग कहते हैं इक्वेटर। उसके बाद आता है Tropic of Cancer and then यहाँ पे सदर्न में ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, देन यहाँ पे नॉर्थ में हमारा आता है यहाँ पे हमारा पोलर रीजन जिसे हम लोग नॉर्थ पोल कहते हैं, एंड नीचे आता है साउथ पोल। ठीक है, और ऊपर आपका आर्कटिक रीजन है, नीचे आपका अंटार्कटिक रीजन है। ये जो Tropical Cyclone आता है ना, तो Tropical Cyclone आपको देखने को मिलेगा कि ऐसे एरिया में आता है जो कि हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से लेकर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच में है। फाइन। और अगर हम लोग बात करें टेम्परेट साइक्लोन की, तो टेम्परेट साइक्लोन हमारा आता है जो कि आप देखो यहाँ पे जहाँ से हमारा पोलर रीजन शुरू होता है और ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो कि हमारा नॉर्दर्न रीजन में, सदर्न रीजन में अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे आपका हो जाएगा कि जहाँ से हमारा सदर्न पोल स्टार्ट होता है और पोल स्टार्ट नहीं होता, ये वाला रीजन से लेकर हमारा कैप्रिकॉन तक। तो इसकी स्पेसिफिक ही मैं देखूँ बताऊँगी कि कहाँ कहाँ कितने डिग्री तक यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। But the most common is tropical cyclone. Tropical cyclone क्योंकि हम लोग काफ़ी ज़्यादा फैमिलियर भी है और Tropical Cyclone का नाम आप देखो तो हरिकेन्स कहते हैं पैसिफिक ओशन में और जापान वाले रीजन में टाइफून कहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे डिफरेंस देखते हैं तो इससे आपको समझ में आएगा कि Tropical Cyclone और टेम्परेट साइक्लोन के बीच में क्या मेनली डिफरेंस है। Tropical Cyclone आपको देखने को मिलता है कि किस रीजन में आता है, तो I T C Z के रीजन में आता है, जिसे हम लोग इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे डिफरेंट हीटिंग देखने को मिलता है लैंड और सी का। अब ये क्या हो गया I T C Z, चलिए देख लेते हैं। देखिए ये हमारा ग्लोब है, ग्लोब में आपको देखने को मिलेगा कि ये ज़ीरो डिग्री इक्वेटर है, ठीक है। यहीं पे ज़ीरो डिग्री इक्वेटर में आपको I T C Z देखने को मिलेगा। इसे कहते हैं inter tropical convergence zone. It means कि आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे जो ट्रेड विंड है ना वो आके कन्वर्ज करती है, इस तरीके से ट्रेड विंड हमारा कन्वर्ज करती है, इसलिए इसको हम लोग इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन कहते हैं। और ये हमारा आपको देखने को मिलेगा कि इक्वेटर के अगल बगल ही रहता है, तो इसे हम लोग यहाँ पे inter convergence cyclo convergence zone कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर ट्रेड विंड कन्वर्ज करती है, चाहे वो नॉर्दर्न रीजन से आए या सदर्न रीजन से आए। फाइन। अब एक कॉन्सेप्ट आपको याद होगा कि जब हमारे देश में मानसून आता है, जब साउथ वेस्ट मानसून आती है तो उस समय कहा जाता है कि I T C Z जो है वो हमारे इक्वेटर से थोड़ा ऊपर आ गया, शिफ्ट हो जाता है। इक्वेटर से थोड़ा शिफ्ट ऊपर शिफ्ट होता है तो हम लोग कहते हैं कि हाँ साउथ वेस्ट मानसून आ चुकी है जो अभी आप लोग फील कर रहे हो। लेकिन रिटर्निंग मानसून भी होती है जिसे हम लोग क्या कहते हैं नॉर्थ ईस्ट मानसून। तो जब नॉर्थ ईस्ट मानसून आती है सितंबर के मंथ में तो उस समय हम लोग कहते हैं कि ये जो I T C Z है वो इक्वेटर से साउथ में शिफ्ट हो चुका है। तो ये भी कॉन्सेप्ट है, जब मानसून पढ़ेंगे तो मैं डिटेल बताऊंगी। ये अभी साइक्लोन पे ही कॉन्सेंट्रेट कीजिए। तो I T C Z I hope कि आप समझ गए हो, क्योंकि यहाँ पे डिफरेंट जो है लैंड और सी की हिटिंग देखने को मिलती है और इसके कारण जो है Tropical Cyclone जो है डेवलप होता है। वहीं अगर हम लोग टेम्परेट साइक्लोन की बात करें तो ये 35 डिग्री नॉर्थ से लेकर 65 डिग्री नॉर्थ है। इस तरीके से मैं ग्लोब बनाई थी तो ये ज़ीरो डिग्री हो गया, ये 23 एंड हाफ हो गया और यहाँ पे भी 23 एंड हाफ हो गया। तो उसके बाद आप समझो कि यहाँ पे जो 35 डिग्री है, 35 डिग्री से लेकर 65 डिग्री है, इसके बीच में जो रीजन है यहाँ पे हमारा टेम्परेट साइक्लोन बनता है। Tropical Cyclone की बात करें तो ये जो साइक्लोन है इसमें लाइट विंड होते हैं, हल्के हल्के आपको हवा देखने को मिलेगी, क्लियर स्काई होती है और लाइट क्लाउड होता है। लेकिन वही टेम्परेट साइक्लोन की बात करें तो इस साइक्लोन में जो एयर है वो सेंटर से जो है ऊपर की तरफ बढ़ते हैं और जिससे कि आपको क्लाउड भी देखने को मिलेगा और हेवी रेन भी देखने को मिलता है। Tropical Cyclone में भी हेवी रेन होता है, बट ये रेन कब होता है, जब वो हवा समुद्र से उठता है और जैसे ही लैंड से टकराता है तो सारे जो पानी, जो मॉइस्चर खींच के लाता है वो हवा, वो पूरा बारिश के फॉर्म में गिर जाता है लैंड में। Tropical Cyclone की बात करें तो इसमें स्ट्रॉन्गेस्ट विंड होते हैं, वो भी लोअर ट्रोपोस्फेयर में। और अगर टेम्परेट साइक्लोन की बात करें तो इसमें स्ट्रॉन्गेस्ट विंड होते हैं जो कि ट्रोपोस्फेयर के टॉप में होते हैं, क्योंकि ये हमारा जो है आप देखो कि हायर लैटिट्यूड में देखने को मिलता है टेम्परेट साइक्लोन। उसके बाद अगर Tropical Cyclone की बात करें तो ये साइक्लोन जो है ना, इसमें रेनफॉल बहुत ज़्यादा इंटेंस होता है, होता है पूरी तरीके से तबाह कर देता है। लेकिन वही अगर टेम्परेट साइक्लोन की बात करें तो ये धीरे धीरे करके या फिर मॉडरेट रेनफॉल देखने को मिलती है। फिर अगर हम लोग Tropical Cyclone की बात करें तो यहाँ पे विंड जो है वो हाइट जैसे जैसे ऊपर बढ़ते जाता है वैसे वैसे विंड जो है वो आपका डिक्रीज़ होते जाता है, ठीक है। विंड कहने का मतलब है कि विंड की जो स्पीड है ना वो डिक्रीज़ हो जाती है, लेकिन जस्ट इसका अपोजिट है। टेम्परेट साइक्लोन में क्या होता है कि जैसे जैसे ये हवा ऊपर जाती है हाइट के साथ वैसे वैसे और स्पीड तेज हो जाता है, ठीक है। तो ये दोनों I hope कि आपको डिफरेंस पता चल गया होगा कि टेम्परेट साइक्लोन और Tropical Cyclone के बीच में। फाइन, एक और देख लेते हैं। ये 40 डिग्री टू 60 डिग्री नॉर्थ और साउथ में, ठीक है। और वहीं अगर Tropical Cyclone का देखें तो ये 10 डिग्री टू 30 डिग्री नॉर्थ और साउथ में। तो 10 डिग्री आपका कहाँ से हो गया, इक्वेटर 0 डिग्री होता है, उसके ऊपर से आपको देखने को मिलेगा। तो ये 30 डिग्री तक जाता है नॉर्थ में भी और साउथ में भी, और ये आपका उसके बाद जो है 40 डिग्री से 60 डिग्री के बीच में आपका टेम्परेट साइक्लोन होता है। टेम्परेट साइक्लोन आप देखो कि यहाँ पे जो कोल्ड एयर मास है और जो वार्म एयर मास है जब एक साथ ये मिलते हैं तब यहाँ पे जो है टेम्परेट साइक्लोन फॉर्म होता है। ये, ये आपका हो गया कोल्ड एयर मास, ठीक है, ये आपका हो गया यहाँ पे वार्म एयर मास, और ये दोनों जब मिलते हैं तब होता है। वहीं अगर हम लोग Tropical Cyclone की बात करें तो ये आपका कैसे होता है, तो लो प्रेशर आपको देखने को मिलेगा। It means कि सेंटर में, जिसको आई अभी कहा जा रहा था क्वेश्चन में, तो इसको हम लोग आई कहते हैं, तो सेंटर में लो प्रेशर होता है और कन्वर्जेंस देखने को मिलेगा वार्म ड्राई और वार्म मॉइस्ट एयर मासेस। यहाँ पे गर्म ही आपको देखने को मिलेगा कि ड्राई और मॉइस्ट जो एयर मासेस है वो दोनों का कन्वर्जेंस होता है। ये ध्यान रखिएगा, यहाँ पे आपका वार्म और कोल्ड एयर मासेस का यहाँ पे कन्वर्जेंस होता है, लेकिन Tropical Cyclone में आपका वार्म ड्राई और वार्म मॉइस्ट आपका एयर मासेस का कन्वर्जेंस होता है, ठीक है। तो ये हो गई पूरी आपकी बेसिक। अब आते हैं फिर से हम लोग आर्टिकल में। तो यहाँ पे हम लोग क्या देख रहे थे कि लिस्ट ऑफ नेम्स, तो जो नाम है यहाँ पे देखिए 13 कंट्रीज़ आप लोग फिर से देख लीजिए क्या क्या छूटा था हम लोग का। तो बांग्लादेश, इंडिया, हाँ ईरान छूट गया था, ईरान मैं नहीं बता पाई थी। और उसके बाद पाकिस्तान तो देखे थे, कतर यहाँ पे छूट गया था, ठीक है। फिर श्रीलंका, सऊदी अरेबिया भी छूट गया था, एंड then यहाँ पे ठीक है ये तीन कंट्री छूट गई थी ना, बाकी टेन हम लोग देख लिए थे। तो प्लीज़ इसको याद रख लीजिए कि टोटल थर्टीन कंट्रीज़ है आज के डेट में। पहले एट कंट्रीज़ थी, बट अब ये आपका धीरे धीरे इंक्रीज़ हो रहा है, जो पार्टिसिपेशन है यहाँ पे नाम देने का वो इंक्रीज़ हो चुका है। तो लिस्ट ऑफ नेम्स जो आपको Tropical Cyclone का देखने को मिलेगा, ये कौन यहाँ पे मेंटेन करते, तो वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है। और ये आपका जो काम किया जाता है, यानी कि नाम को जो यहाँ पे डन किया जाता है, वो रीजनल स्पेशलाइज्ड मेट्रोलॉजिकल सेंटर है और Tropical Cyclone वार्निंग सेंटर है, जो कि ओशन बेसिन में ये दोनों जो है यहाँ पे डन करते हैं। उसके बाद इसको मैनेज किया जाता है डब्ल्यू एम ओ के द्वारा। एस।
अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल में अगर हम लोग देखें तो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है जो कि यहाँ पे आर एस एम सी यानी कि regional specified specialised meteorological centre जैसा काम करते हैं और ये आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। साथ ही अगर हम लोग बात करें रिस्क ऑफ Tropical Cyclone जो इंडिया में देखने को मिलता है, तो क्या-क्या रिस्क है। सबसे पहले आप देखो कि हमारा जो पेनिनसुला इंडिया है, ये जो है तो पेनिनसुला इंडिया का अगर हम लोग पूरा कोस्ट लाइन का डिस्टेंस देखें तो ये seven thousand five hundred one seven kilometre है और हमारा जो एक्सपोज हो रहा है वो नियरली टेन परसेंट जो है वर्ल्ड की Tropical Cyclone से हम लोग यहाँ पे हिट होते हैं। ये एक साक्ष्य है जिसके जो कि हम लोग लास्ट टू सेवेंटी ईयर्स से देखते आ रहे हैं कि ट्वेंटी थ्री अगर मेजर साइक्लोन है तो उसमें से ट्वेंटी वन जो है वो इंडिया और बांग्लादेश में ही होता है। तो ये आप मेनली देख सकते हो कि हम ही लोग सबसे ज़्यादा ग्रसित होते हैं। एक एनालिसिस किया गया है कि थ्री हंड्रेड साइक्लोन्स को लेकर जो कि एटीन नाइन्टी वन से लेकर टू थाउजेंड में हुआ था, और ये जो एनालिसिस है ये national cyclone risk management project के द्वारा है, जो कि ये बताते हैं कि बे ऑफ बंगाल ये ज़्यादा वनरेबल है साइक्लोन को लेकर as compare to Arabian sea. और अप्रॉक्सीमेटली ये बताया जा रहा है कि अगर चार साइक्लोन बे ऑफ बंगाल में आया है तो उसके कंपैरिजन में एक साइक्लोन जो है अरेबियन सी में आएगा, ठीक है। ज्योग्राफिकल कंडीशन जो हमारा बे ऑफ बंगाल में है, इसमें आप देखो कि क्यों इसमें ज़्यादा साइक्लोन आते हैं, तो हाई सी सरफेस टेम्परेचर है, शैलो वाटर है, हाई विंड स्पीड है, जो कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा ये फेवरेबल कंडीशन बनाते हैं साइक्लोन फॉर्मेशन के लिए। तो ये चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। अब देखते हैं कि इस तरीके का जो रिस्क है हमारे देश में, तो इंडिया के द्वारा क्या यहाँ पे साइक्लोन मैनेजमेंट फ्रेमवर्क लाया गया है। तो सबसे पहले हमारे यहाँ national cyclone risk management project लाई गई है और ये प्रोजेक्ट किसके द्वारा है, तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा है और वर्ल्ड बैंक के द्वारा यहाँ पे फिनेंशियल एड दिया जा रहा है, क्योंकि साइक्लोन जहाँ पे भी हिट होता है आपको पता है कि बहुत सारे लोगों की घर ख़त्म हो जाती है, बहुत सारे लोगों की जीवन ख़त्म हो जाती है, इवन बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेज होता है, बहुत सारे जो है पशु पक्षी जितने स्पेसीज है वो भी गायब हो जाते हैं। तो इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है पैसों की, क्योंकि पैसे अगर रहेंगे फिनेंशियल एड मिलता रहेगा तो इन सारी चीज़ों को फिर से रिकवर कर सकते हैं। हॉलिस्टिक स्ट्रैटेजी लाया जाता है जिससे कि इंडिया की जो डिजास्टर मैनेजमेंट एफर्ट्स है वो यहाँ पे चार कंपोनेंट के साथ काम करते हैं। एक कंपोनेंट है, कंपोनेंट ए में डिवाइड किया गया है कि सबसे पहले अर्ली अर्ली वार्निंग जो सिस्टम है उसको इम्प्रूव करना है। It means कि कितना अच्छा होता है कि अगर कहीं पे भी डिजास्टर आ रहे हैं तो एक दिन पहले, दो दिन पहले अगर लोगों को बता दिया जाता है तो लोग अपने हिसाब से जो है वहाँ से निकलकर एक सेफ जगह पहुँच जाते हैं। या फिर सरकार के द्वारा भी आप देखते हो कि बहुत सारे ऐसे मुहिम चलाए जाते हैं कि वहाँ पर रहने वाले साइक्लोन हिट जगह पर रहने वाले जितने भी कोस्ट लाइन के पास रहने वाले जितने भी लोग हैं ना, उनको सेफ जगह पर एटलीस्ट पहुँचा दिया जाता है। साथ ही साइक्लोन बी है, साइक्लोन बी में क्या रखा गया, सॉरी कंपोनेंट बी है, कंपोनेंट बी में रखा गया कि साइक्लोन रिस्क मिटिगेशन इन्वेस्टमेंट, यानी कि साइक्लोन जब आ जाता है, क्योंकि हम लोग किसी भी डिजास्टर को रोक नहीं सकते, लेकिन डिजास्टर से होने वाले जो रिस्क है, जो क्षति है, उसको हम लोग ज़रूर मिनिमाइज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत है। एक ऐसा शेल्टर बनाने की ज़रूरत है, यानी कि आप देखो कि उड़ीसा में हर बार यहाँ पे साइक्लोन आते हैं। तो ऑब्वियस है कि उड़ीसा में एक ऐसा जगह पे एक ऐसा घर बनाया जाए जो कि हमेशा ऐसा हो कि हाँ साइक्लोन आने वाला है, दो दिन पहले पता चल गया तो यहाँ पे जो लोग रहते हैं उनको तुरंत इस घर में शिफ्ट कर दिया जाए। साथ ही साथ हॉलिस्टिक कोस्टल मैनेजमेंट होना चाहिए, यानी कि कोस्ट में भी इस तरीके से मैनेज करें जिससे कि हमारा यहाँ पे जो वेटलैंड है उसको कंजर्व कर सके। और ये कंजर्व करने के लिए यहाँ पे कोस्टल रेगुलेशन जोन है, साथ ही इंटीग्रेटेड कोस्टल जोन मैनेजमेंट है जो कि यहाँ पे काम करते हैं कि जितने भी, जैसे आप वेस्ट बंगाल में देखते हो कि सुंदरवन वाले एरिया में काफ़ी तबाही हुई थी, जो साइक्लोन अम्फन आया था ट्वेंटी ट्वेंटी में, उससे बहुत सारे जो है हमारे बायोडाइवर्सिटी का लॉस हुआ था। तो ये लॉस ना हो उसके लिए भी यहाँ पे ध्यान दिया जाता है, जो कि मैंग्रोव्स थे वहाँ पे सुंदरवन में जो मैंग्रोव्स है वो बहुत लॉस हुआ था। साथ ही community based disaster management system बनाने की बात की गई है। उसके बाद यहाँ पे कंपोनेंट सी है। कंपोनेंट सी में क्या है कि टेक्निकल असिस्टेंस होगा, यानी कि जितने भी ये आपका डिजास्टर आ रहे हैं उससे जो भी रिस्क है उसको हम लोग टेक्नोलॉजी का हेल्प करके जो है, टेक्नोलॉजी के हेल्प से यहाँ पे हम लोग जो वल्नरेबिलिटी है उसको कम करेंगे, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा जो लोग और जो प्राइवेट प्रॉपर्टी, पब्लिक प्रॉपर्टी की जो हानि होती है उसको हम लोग कम कर पाएंगे। तो यहाँ पे वल्नरेबिलिटी एनालिसिस किया जाता है कि किस जगह पे कितना ज़्यादा परेशानी होने वाली है, कितना ज़्यादा जो है नुकसान होने वाला है, उस हिसाब से टेक्नोलॉजिकल, टेक्नोलॉजिकल इस्तेमाल करके ये काम किया जाता है और उससे जो है हम लोग मिटिगेट भी कर सकते हैं। कंपोनेंट डी की बात करें तो project management and institution support है कि यहाँ पे सपोर्ट दिया जाता है किससे, तो नेशनल, स्टेट और डिस्ट्रिक्ट लेवल में, जिससे कि एक साथ कोऑर्डिनेट करके तीनों एक साथ आते हैं और जिस तरीके का मदद है उस तरीके का मदद यहाँ पे पहुँचाया जाता है। तो ये तो हमारे द्वारा काम किया गया है, लेकिन फिर भी देखते हैं कि आज के जो फ्रेमवर्क है इसमें कुछ ना कुछ लिमिटेशन है। इतना ज़्यादा काम करने के बावजूद भी आपको देखने को मिलता है कि जब भी साइक्लोन आता है तो काफ़ी लोग हमारे यहाँ के उनकी डेथ हो जाती है, काफ़ी यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर की नुकसान हो जाती है, काफ़ी यहाँ पे पब्लिक प्रॉपर्टी की लॉस हो जाती है। तो ऐसा क्यों होता है? कहीं ना कहीं प्रॉब्लम ज़रूर है, क्योंकि टेक्नोलॉजिकल लिमिटेशन देखने को मिलता है, यानी कि हमारे यहाँ जो आईएमडी है, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, इनका जो फॉरकास्ट किया जाता है ना, समटाइम्स आप देखो कि ये एक्यूरेट नहीं होता। आज के डेट में तो एक्यूरेट हो रहा है क्योंकि ये थोड़ा बहुत जो है टाई अप कर लिए हैं यहाँ पे सैटेलाइट यूज़ करने का, तो काफ़ी अच्छे तरीके से ये बता पा रहे हैं। लेकिन पहले आप जानते हो कि अगर बोलेंगे साइक्लोन आ जा रहा है तो ऑब्वियस है कि पहले ही पहुँच जाता है, तो इनकी एक्यूरेसी यहाँ पे सही नहीं है। पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है, हमारे यहाँ जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाता है, जैसे रोड बनाए गए, पुल बनाए गए, तो वो इंफ्रास्ट्रक्चर जो बनाया जा रहा है ना वो डिजास्टर रेजिलिएंट नहीं है। इट मीन्स कि ऐसा पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाता है कि जैसे ही डिजास्टर कोई आए, साइक्लोन आए, तेज़ हवा आए या पानी आए, ये टूट फूट के बराबर हो जाती है। तो आपको पता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर्स में भी बहुत ज़्यादा जो है <laughs> करप्शन होते हैं, पैसे की बहुत ज़्यादा मारामारी होती है वहाँ पे, तो इसीलिए बहुत नकली सामान देकर रोड बनाए जाते हैं, हमारे ब्रिजेस बनाए जाते हैं, जो कि एक बार साइक्लोन आता है, यानी कि आप देखो कि डेढ़ सौ किलोमीटर पर आवर की स्पीड से भी अगर हवा बहने लगती है तो सब टूट फूट के बराबर हो जाते हैं। तो इसलिए ऐसा नहीं करना, ये हमारी प्रॉब्लम है। थर्ड है कि लो अवेयरनेस है, यानी कि लोगों को पता ही नहीं होता है कि साइक्लोन आए तो डूज एंड डोंट्स क्या होते हैं। साइक्लोन क्या, कोई भी डिजास्टर आए तो सबसे पहले डूज एंड डोंट्स पता होना चाहिए कि आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। तो इससे क्या होता है ना कि जान मान की जो क्षति है वो कम हो पाएगी।
साथ ही कोऑर्डिनेशन की कमी देखने को मिलती है, जितने भी डिफरेंट स्टेक होल्डर्स हैं, बहुत सारे मल्टीपल स्टेक होल्डर्स देखने को मिलेंगे, जैसे लोकल पंचायत होते हैं, एनजीओ होते हैं, स्टेट गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, कोस्टल अथॉरिटी है, तो वो एक साथ यहाँ पे आकर काम नहीं करते, जिनके कारण ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। लॉन्ग रिस्पॉन्स टाइम है, यानी कि इमीडिएट अगर हम लोग टॉक्टे के और यास के बाद अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे हाईलाइट किया गया है कि लॉन्ग रिस्पॉन्स टाइम देखने को मिलता है, यानी कि इस कैलेमिटीज़ से जूझ रहे जितने भी लोग हैं उनको अगर राहत का सामान चाहिए तो बहुत लंबा समय लग जाता है, तो ये भी एक प्रॉब्लम है। So these are the limitation बताया जा रहा है। अब ये यहाँ पे बताया जा रहा है कि क्या हम लोग कर सकते हैं, हमारे यहाँ चैलेंजेस तो हैं, लेकिन साइक्लोन मैनेजमेंट फ्रेमवर्क को कैसे हम लोग फर्दर इम्प्रूव कर सकते हैं। तो सबसे बात है, सबसे पहली बात है कि state of the art cyclone early warning system हमारे यहाँ होनी चाहिए, यानी कि बेटर तरीके से हमारी जो आईएमडी है, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, ये क्या करे कि सबसे पहले ऑब्जर्व करे, प्रिडिक्ट करे, वार्निंग दे, कस्टमाइज करे लोकल स्केल एडवाइस को, जो कि डिसीजन मेकर्स जो है वो सही तरीके से यहाँ पे डिसीजन ले सके और जो साइक्लोन का इम्पैक्ट है उसको मिनिमाइज़ कर सके। साथ ही साथ आप देखो कि aircraft probing of cyclone facility है जिसको क्रिएट करने के लिए कहा गया है इंडिया में कि हम लोग ये क्रिएट कर सकते हैं, जिससे जो क्रिटिकल ऑब्जर्वेशनल डेटा गैप्स है उसको हम लोग यहाँ पे फिल कर सकते हैं। इट मीन्स कि आप देखो कि हम लोग एक कहते हैं ना कि पहले जो डिजास्टर आया है उसके नुकसान से हम लोग कुछ नहीं सीखते हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। पहले जो भी हम लोग को लॉस हुआ है जिस तरीके से जिस तरीके से ये साइक्लोन आता है तो उससे सीखना चाहिए और ऑब्जर्वेशन करनी चाहिए। जैसे आप प्रीलिम्स की पेपर लगाते हो तो लास्ट ईयर अगर आपने क्लियर नहीं किया तो यही चीज़ होती है कि आप ऑब्जर्व करो, एनालाइज करो कि कहाँ पे आपसे गलती हो गई थी, ये रिपीट आपको नेक्स्ट टाइम नहीं करना। उसी तरीके से ये डिजास्टर वाले कहते हैं कि हमें जो हमारी जो भी ऑर्गेनाइजेशन है उनको ज़रूरत है कि वो ऑब्जर्व करें, एनालाइज करें और फिर यहाँ पे अपनी जो अर्ली वार्निंग सिस्टम है उसको और ज़्यादा मजबूत करें। साथ ही इंफ्रास्ट्रक्चर मेजर्स देखें तो हमें इस तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करना है जो कि डिजास्टर डिजास्टर रेजिलिएंट हो। डीआर हो, इट मीन्स कि अगर बाढ़ आ जाए तो लंबे समय तक पानी है, डेढ़ सौ किलोमीटर पर आवर क्या दो सौ किलोमीटर पर आवर स्पीड से भी आए तो कोई भी हमारे ब्रिजेस, रोड, ये सारी चीज़ें टूटनी नहीं चाहिए, क्योंकि एक बार टूटती है तो कई साल लग जाते हैं फिर इसको रिपेयर करने में, सरकार के भी काफ़ी खर्चे होते हैं। तो ऑल वेदर रोड लिंक इस तरीके से बनाना चाहिए। मल्टीपर्पज़ जो है साइक्लोन शेल्टर बनाए कि जब साइक्लोन आए तो यहाँ पे रहने वाले लोग जो है, जो साइक्लोन प्रॉन स्टेट में जो लोग रहते हैं उनको यहाँ पे शिफ्ट कर सके या फिर बाद में किसी और पर्पज़ के लिए भी यूज़ कर सके। तो मल्टीपर्पज़ जो है साइक्लोन शेल्टर बनानी चाहिए। जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का आइडिया है उसको ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है, जिससे कि फाइनेंस आ सकेगा। मानते हैं कि सरकार के पास पैसे नहीं है तो प्राइवेट सेक्टर को इंक्लूड कीजिए ना, पैसे और पंक्चुअलिटी लेकर आएंगे। साथ ही कोस्टल एरिया में कुछ स्टेप्स लेने की ज़रूरत है। इट मीन्स कि सही तरीके से डिलीनिएट कीजिए कोस्टल वेटलैंड को, मैंग्रोव्स एरिया को, कि कहाँ से कहाँ ये वाला एरिया हमारा मैंग्रोव है तो ये वाला एरिया हमारा वेटलैंड है, तो इसको डीलिनिएट यानी कि बिल्कुल से इसको डिमार्केट कीजिए कि हाँ कहाँ से कहाँ ये एरिया है। और इको सेंसिटिव अप्रोच लेकर आना है जिससे कि हम लोग इस एरिया को डेवलप कर सकें। और बहुत ज़्यादा कोस्टल एरिया डिफेंस आप देखते हो यानी कि मैंग्रोव्स है, तो मैंग्रोव्स एक ऐसे पौधे होते हैं ना जिनकी जो जड़ है वो मिट्टी के अंदर तो होती ही है, लेकिन मिट्टी के बाहर भी होते हैं और बड़े-बड़े तरीके का बड़े-बड़े इनके तने होते हैं, ऐसे बड़े-बड़े होते हैं, तो क्या करते हैं ना कि जितनी भी तेज़ हवा है या पानी की उछाल है या फिर यहाँ पे आपका फ्लड वाली रीज़न है, तो इससे काफ़ी ज़्यादा ये हमें प्रोटेक्ट करता है मैंग्रोव्स। तो मैंग्रोव्स को यहाँ पे ए, जो है काफ़ी ज़्यादा डेवलप करना चाहिए। एक शेल्टर बेल्ट है हमारा मैंग्रोव्स, क्योंकि ये हमें बहुत सारे नेचुरल डिजास्टर से रोकता भी है। साथ ही एक इंटीग्रेटेड हैजार्ड मिटिगेशन फ्रेमवर्क लाने की ज़रूरत है, जो कि हम लोग यहाँ पे साइक्लोन और इससे एसोसिएटेड जो भी स्टॉर्म है, चाहे मान लीजिए कि बहुत तेज़ हवा चल रही है, रनफॉल रेनफॉल बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो उन सारी चीज़ों को यहाँ पे टैकल किया जा सके। साथ ही एक कॉम्प्रिहेंसिव साइक्लोन जो डिजास्टर मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम है उसको इस्टेब्लिश करने की ज़रूरत है, जिसमें कि सारी चीज़ें कवर हो सके, यानी कि डिजास्टर मैनेजमेंट की जो जो फेज़ है ना वो सब इसके अंदर कवर हो सके। तो इस तरीके का हमें यहाँ पे काम करने की ज़रूरत है। ओके, अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की वार्निंग सिस्टम है। तो यहाँ पे चार कलर कोड दिया गया है, ग्रीन, येलो, ऑरेंज, रेड। तो इसमें देखिए क्या-क्या दिखाता है। ग्रीन कहने का मतलब है कि everything is smooth and well. अगर ग्रीन कोड यहाँ पे आईएमडी के द्वारा दिखाया जाता है तो कहा जाता है कि सब कुछ यहाँ पे स्मूथ है। येलो है तो यानी कि कहा जाता है कि हमें और भी ज़्यादा अपडेट होने की ज़रूरत है, जिससे कि बैड वेदर से हम लोग हैंडल कर सकें। अगर रेड है तो इट मीन्स कि एक डेंजर का जोन है कि अथॉरिटीज़ को यहाँ पे एक्शन लेने की ज़रूरत है। और अगर ऑरेंज है तो कहा जाता है कि एक्सट्रीम डैमेज के लिए प्रिपेयर होना है। ठीक है, तो ग्रीन मतलब कि हाँ ग्रीन सिग्नल मिल गया, सब सही है। येलो है यानी कि थोड़ा अपडेट हो लीजिए। ऑरेंज है तो कहने का मतलब है कि प्रिपेयर कर लीजिए क्योंकि बैड वेदर आने वाली है। और रेड है यानी कि यहाँ पे आपका एक जोन है जिसमें कि आपको रुकना होगा, ठीक करना होगा चीज़ों को। देखिए यहाँ पे भी यही बताया गया है कि साइक्लोन अफेक्टेड एरिया, जो कि आप देख सकते हो कि ये सारा एरिया है। अभी तो मैं आप लोग को इसका दर्शन करा ही चुकी हूँ। ये महाराष्ट्र वाला एरिया है, ये गुजरात वाला एरिया, ठीक है, सौराष्ट्र वाला एरिया यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अफेक्टेड होता है। तो गाइस हमारी ये ये जो टॉपिक है साइक्लोन की, आई होप कि आपको समझ में आएगा, इंटरेस्टिंग लगा होगा, काफ़ी हेल्पफुल भी लगी होगी। सबसे पहले हमने देखा, ये आपसे डायरेक्ट पूछ लिया जाएगा कि तौकते कहाँ आया है, तो ये अरेबियन सी में है और म्यांमार के द्वारा नाम दिया गया है। और यास कहाँ आया तो बे ऑफ बंगाल में और ओमन के द्वारा नाम दिया गया है। ठीक है, थर्टीन कंट्रीज़ हैं, 2004 से ये सिस्टम स्टार्ट है नाम देने का। रिस्क क्या है Tropical Cyclone का इंडिया में, और मैपिंग भी हम लोग देख लिए, क्या क्या रिस्क है और रिस्क को कैसे हम लोग मिटिगेट कर रहे हैं, साथ ही क्या लिमिटेशन है और क्या क्या यहाँ पे वे फॉरवर्ड है। ठीक है, so this is all about this article. चलिए जो क्वेश्चन पूछी थी उसकी आंसर बताती हूँ। तो ये है क्वेश्चन। फर्स्ट स्टेटमेंट है कि जेट स्ट्रीम सिर्फ यहाँ पे नदर्न हेमिस्फेयर में ही होता है। तो थोड़ा सा भी आप जेट स्ट्रीम के बारे में जानोगे तो समझ जाओगे कि ये ऑप्शन यहाँ पे गलत है, और ओनली देकर भी अगर आप गलत कर देते हो तो दो ऑप्शन हमारा एलिमिनेट हो जाता है। सेकंड आते हैं, यहाँ पे आप देखो कि लिखा रहा है कि ओनली सम साइक्लोन्स जो है वो आई डेवलप करते हैं। अब ये ओनली देखकर आप इसको एलिमिनेट करोगे, लेकिन आंसर ऑप्शन आपको हेल्पफुल दे देता है UPSC कि रुक जाइए, यहाँ पे आप इसको गलत मत कीजिए क्योंकि ये सही स्टेटमेंट है एट एनी कॉस्ट। अब आपको थर्ड में ही ये समझना है कि जो टेम्परेचर है आई की इनसाइड वो नियरली टेन डिग्री सेल्सियस है।
अब आप देखो ये चीज़ अभी हम लोग देखे थे कि साइक्लोन का जो सेंटर होता है जिसे हम लोग आई कहते हैं, यहाँ पे प्रेशर बहुत ज़्यादा लो होता है। अब ऑब्वियस है कि प्रेशर यहाँ लो होगा तो टेम्परेचर हाई होगा, ठीक है। ये चीज़ आप जानते ही है कि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है प्रेशर टेम्परेचर का, तो यानी कि थर्ड स्टेटमेंट भी इनकरेक्ट हो गया, तो सब इनकरेक्ट हो गया। Second statement is only correct, so C option यहाँ पे करेक्ट हो गया। आइए जेट स्ट्रीम के बारे में दिखाती हूँ। देखिए ये है जेट स्ट्रीम। अगर आप गलती से भी एनसीईआरटी की बुक खोल ली हो या कभी आपको जो है मेरी vision ias के डिस्कशन में अगर जेट स्ट्रीम के बारे में पता होगा, तो ये होता है जेट स्ट्रीम, जो कि आप देखो कि ये तो नॉर्थ पोल है, नीचे आओगे तो ये साउथ पोल है, जहाँ पे अगेन आपको जेट स्ट्रीम देखने को मिलेगा। तो ऐसा नहीं है कि नदर्न हेमिस्फेयर में है ओनली, बोथ द हेमिस्फेयर में है। ये सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम है क्योंकि सब ट्रॉपिकल वाले एरिया में ये चलता है। एक्चुअली जेट स्ट्रीम क्या होता है, ये ज़्यादा कुछ नहीं है, ये तेज़ विंड है जो कि हायर एल्टीट्यूड में ये आपका चलता है, ठीक है। जैसे नॉर्मल आप विंड देखते हो जो कि हम लोग फील करते हैं, तो ये वो नहीं होता है, ये हायर एल्टीट्यूड में आपका चलता है, तो इसको हम लोग जेट स्ट्रीम कहते हैं। बहुत फास्ट मूविंग ये आपका विंड है, ठीक है। So guys this is all about आज की ये लेसन। आई होप कि आपको अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा, तो इसके लिए लाइक कर सकते हैं। और आगे हमारे साथ इसी तरीके से बने रहने के लिए, क्योंकि डेली हमें हम लोग यहाँ पे चार बजे डिस्कस करते हैं, तो उसके लिए आप लोग को हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। प्लेलिस्ट में आकर आप लोग डिफरेंट लेसन भी देख सकते हो और इसके अलावा कोई भी डाउट क्वेरी सजेशन है तो आप कमेंट भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं कल हम लोग इसी टाइम पे। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.